बूट इवनिंग फ्रेंड्स, वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल, मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं Study IZ यूट्यूब चैनल, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, Defense, Search and Development Organization की तरफ से जो वेकेंसे निकाले गी थी, CEPT AM10 की, इसमें जो आपकी वेकेंसे निकाले गी थी 25, 62, 22 के दिन, उसका result आउट कर दिये गया है, final result इसका आगया है, तो ये आपको कैसे चेक करना है, उसके बारे में हम यहाँ पर डिसकस करेंगे, तो वीडियो को एंड तक वाज करें, वीडियो इंपोर्टन लगे, वीडियो को लाइक एंड शिया जूरूर करें, और पहली बार हमारे चैनल पर विज़र कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसे ही लेटेस जॉब आपडेट के लिए, एंड ऐसे ही इंफर्मेटिव वीडियो के लिए, तो बिना आपका टाइम बेस्ट किये, करते हैं वीडियो को शुरूरू, तो फ्रेंट्स बात करें, यहाँ पे इनके ऑफिशल नोटीस की, तो जो यहाँ पे ऑफिशल नोटीस निकाला गया था, Center for Personal Talent and Management की तरफ से, यहाँ पे जो वेकैंसी निकाली गी थी, इसका advertisement नमबर आप देख सकते हैं, की तरफ से काफी बड़ी अपडेट यह निकाली गई थी, इसमें 23 September 2022 के दिन यह वेकैंसी निकाली थी, इसका exam भी हो चुका है, फाइनल इक्जाम भी इसका हो चुका है, इसका result आप फाइनल डिकलेर कर दिये गया है, तो यहाँ पे जो यह सीनियर टेकनिकल अशिस्टेंट ग्रूप B की यहाँ पे जो नॉन गेस्टेट पोस्ट निकाली थी, इसके बारे में हम यहाँ पे डिसकस करेंगी, यहाँ पे तो टोटल वेकैंसिस आपकी यहाँ पे 1075 वेकैंसिस निकाले गी थी, इसका result आउट कर दिये गया है, तो इसमें result के लिए जो आपको instructions दीगी है, आप यहाँ पे instructions चेक कर सकते हैं, यह सारी instructions आपको follow करनी पड़ेंगी, यहाँ पे result आपको कैसे download करना है, वो आपको उता सबसे पहले आप यहाँ पे जो भी candidates यहाँ पे shortlisted किये गए हैं, CEPTAM10DRTCHTAVZ जो भी आपका declare हुआ है, इसमें जो भी आपका रहेगा attestation form, medical form आपको download कर ले रहा है, इनकी official website से, and medical examination आपका यहाँ पे होगा, medical examination के done होने के बाद में, group C का, group B का जो भी post आपकी रहेंगी, central government के तुरू जो यहाँ पे आपकी दी गई है, इसमें आपको जो attached आपके attention, attestation form आपको लगाना पड़ेगा, and बाकी आपका जो document verification का, जो आपका time दिया गया है, submission of medical fitness certificate आपको देना पड़ेगा, जिसकी बिंडो जो रहेगी, वो आपकी 5 February 2023 से 10 February 2023 के वीच में, आपको यह and color photographs, और detail आपकी जो भी document verification के time आपको यहाँ पे देनी है, वो सारी आपको यहाँ पे दी गई है, तो आप यह चेक कर सकते हैं, यह official notice है, and आपको download कैसे करना है अपना result, तो उसके लिए आपको जो वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, यह window मैंने open की हुई है, इसको आपको जो आपको यह चेक करना है, यहाँ पे आप इस window बे उपर आ जाओगे, जो भी आपने push के लिए apply किया था, यहाँ से आपको push select कर लेनी है, यहाँ पे अपना application number आप डालोगे, और यहाँ पे अपनी date of worth डालोगे, यहाँ पे capture code डालके, आप जो यहाँ पे generate कर सकते हैं, य आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो आपका result है, वो अपना आपके सामने आ जाएगा, तो यहाँ से आप अपना download कर सकते है, result जो भी आपका रहेगा, इसका link आपको मैं description में डाल दूँगा, अगर कोई भी आपको result के, आपके लिए यहाँ पे discussion करनी हो, तो आप यहाँ पे यहाँ से अपना result भी आपना print out कर सकते हैं, बाकि आपको मैंने बता दिया है, जो आपका document verification कर रहेगा, वो आपका 5 February 2023 से 10 February 2023 के बीच रहने वाला है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस date को आपनी document verification करवा लेनी है, medical fitness certificate भी आपको अपना बना लेना है, तो यह सारी चैनल पर विजल कर रहे हैं, चैनल को subscribe कर लें, ऐसी ही latest job update के लिए, ऐसी ही latest job update आपको provide की जाती है चैनल पर official notice के साथ में, तो फिर मिलते हैं next video में, तब तक के लिए, thank you, goodbye, take care